हर हर महादे जैसे कि आप सब जानते हैं कि एक बहुत ही अस्पीशियस मन्ट स्ठार्ट हो गया है जो है सावन तो आईए आज की वीडियो में मैं आपको बताती हूँ सावन मास का महत्वर और इससे जुड़ी कुछ विशेश बात है सावन सुमार के सभी वर्ट बगवान शिवर और माता पार्वती को समर्पित है इसलिए सावन में कावड यात्रा निकाली जाती है कावड में बगवान शिवर के सभी भक्त छोटे छोटे बर्तिनों में पवित्र नदियों से जल लेकर आते हैं साथ ही केसरिया रंग के कपड़े भी बहनते हैं और अपने भक्ति और समर्पन के परतीक के रूप में बगवान शिवर से जुड़े पवित्र स्थानों तक पैदल जलते हैं आईए अब जानते हैं सावन मास की पूजन विदी की इस महीने किस तरह से पूजन करना चाहिए जिससे की भगवान बोले नाथ आप पर परसंट हो और आपकी सभी मनोकामनाई पूरी करें सावन के दिन प्रात्यकाल सनान करने के बाद शिव मन्दिर जाएं गर से नंगे पैर जाएं तथा गर से ही लोटे में जल भर कर ले जाएं मन्दिर जाकर शिवलिंग पर जल अर्पित करें बगवान को साश्टांग करें वही पर खड़े होकर शिव मन्त्र का 108 बार जाप करें साए काल बगवान के मन्त्रों का फिर जाप करें तथा उनकी आरती करें पूजा की समापती पर केवल जलिय अहार ग्रहन करें अगले दिन पहले अन वस्त्र का दान करें तब जाकर व्रत का पारायान करें तो इस बार जानते हैं कि सावन महीने में कितने सोमवार हैं हिंदु पंचांग के अनुसार सावन का पहला सोमवार 10 जुलाई को है वैसे सावन का महीना 4 जुलाई से शुरूप होगा लेकिन इस बार अधिक मास होने के कारण सावन में 8 सोमवार रहेंगे तो जैसे की पहला सोमवार 10 जुलाई, दूसरा 17 जुलाई, तीसरा 24, चौथा सोमवार 31, पांचमा सोमवार 7 अगस्त, छटा 14 अगस्त, साथमा 21, आठमा 28 और सामन का आखरी सोमवार 31 अगस्त को होगा 19 साल बाद सावन पर ये शुप सेयोग बन रहा है, इस साल का सावन बेहत खास रहने वाला है, क्योंकि इस बार सावन 59 डेज का होगा ये है सेयोग लगबग 19 साल बाद बनने जा रहा है, हिंदू पंचांग के अनुसार इस बार अधिक मास के कारण सावन दो महीने का पड़ रहा है, अधिक मास की शुरवात 18 जुलाई से होगी और 16 अगस्त को इसका समापन होगा तो इस बार हमारे पास बगवान बोलिनात को परसंद करने के लिए अधिक दिन है, तो मन लगाकर बगवान बोलिनात की भक्ती करे और उनके मंत्रों का उच्चारन करे जैसे कि करपूरि गौरं करुणावतारं संसारि सारं पचिकेंद्र हारं सदाव संतं हृद्यार विंदे बवं बवानी सहितं नमामी अर्थात हम महादेव और माता पार्वती को नमिशकार करते हैं हर हर महादेव वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीची और लाइक और शेर जरूर करे and keep motivating to make such more videos Thank you so much